Welcome back. आज के इस ट्यूटोरियल में हम Z test two sample for means ये कवर करेंगे। ये कवर करेंगे। Z test two sample for means ये एक data analysis टूल है Microsoft Excel का। ये क्यों यूज किया जाता है? ये जो है नल हाइपोथेसिस को टेस्ट करने के लिए यूज किया जाता है। यहाँ मेरे पास एक डेटा सेट है, जैसा कि ये एक मेल्स इनका लिस्ट है, ये उनका जो है वेट है, ये एक सर्वे रिपोर्ट है। उसके बाद इधर फीमेल इनका ये डेटा है, इसका वेरिएंस मैं यहाँ कैलकुलेट किया हूँ, ये तो आप जानते हैं किस तरह से कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। अब ये डेटा रेडी है हमारे पास। अभी हमको क्या करना है कि जेड टेस्ट के लिए data analysis, sorry data tab में एनालिसिस नाम का जो ग्रुप है राइट हैंड में लास्ट, उसमें जो फर्स्ट ऑप्शन है data analysis, उस पर क्लिक करना है आपको। ये बॉक्स ओपन होगा, मतलब एनालिसिस टूल्स की लिस्ट ओपन होगी। इसमें से ये Z test two sample means इसको सिलेक्ट करना है और ओके का बटन प्रेस करना है। अभी देख लीजिए यहाँ पर आपके सामने जो है ये बॉक्स ओपन होगा। अब ये पूछ रहा है इनपुट वेरिएबल वन रेंज, मतलब ये जो रेंज रहेंगी ये फर्स्ट वाली रेंज रहेंगी पूरी, ठीक है। अब ये पूछ रहा है रेंज टू, रेंज टू मतलब ये फीमेल वाला जो ग्रुप है इसका पूरा डेटा हम सिलेक्ट कर लेंगे, वेरिएंस छोड़ के, वेरिएंस को सिलेक्ट नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पर जो है हाइपो, मतलब ये जो मीन डिफरेंस है इसको ब्लैंक रहने देना है। उसके बाद वेरिएबल वन वेरिएंस ये हम, हमने कैलकुलेट किया है, ये 494 है। उसके बाद 394 ये वेरिएबल टू के लिए है। लेबल्स मतलब हमारा जो डेटा है उसमें की फर्स्ट रो जो है वो लेबल है, इसलिए इसको हमने चेक रखा है। अल्फा 0.05 रहेगा, बाय डिफॉल्ट रहता है। आउटपुट के यहाँ पर आपके लिए आपको जो है तीन ऑप्शन मिल रहे हैं। फर्स्ट आउटपुट जो है मतलब फर्स्ट ऑप्शन है आउटपुट रेंज, मतलब सेम शीट पर आप जो है इस पर कोई सेल का एड्रेस दे सकते हैं, जैसा मैंने दिया हूं जी थ्री, मतलब ये रिजल्ट जो है यहां पर देगा। दूसरा ऑप्शन है न्यू वर्कबुक, मतलब यहां पर जो है एक नई वर्कबुक आपको जो है वर्कशीट, सॉरी सेकंड जो है एक न्यू वर्कशीट, मतलब इसी वर्कबुक में एक वर्कशीट ऐड हो जाएंगी, ठीक है। थर्ड ऑप्शन रहेगा न्यू वर्कबुक, मतलब जो है एक नई वर्कबुक में ये रिजल्ट को जो है आपको कैलकुलेट करके देगा। ये सब होने के बाद आपको ओके का बटन प्रेस करना है। ये देख लीजिए यहां पर जो है डेटा जो है आपका रेडी है।
ये देख लीजिए मीन मेल का जो है 79.93 है, फीमेल का 80 पॉइंट समथिंग है, 85 पॉइंट। नॉन वेरिएंस ये हमने ऑलरेडी हमने मतलब जो है दिया था कैलकुलेट करके। ऑब्जर्वेशंस मतलब रिकॉर्ड, नंबर ऑफ रिकॉर्ड है यहाँ पे, वो है 15, ठीक है। उसके बाद ये यहाँ पर जो है ये पूरा डिटेल दे रहा है। तो इस तरह से आप जो है ये Z test two sample for means use कर सकते हैं।